पाचपावली क्षेत्र में सोमवार को सिलेंडर ब्लास्ट के कारण तीन से चार घरों का नुकसान हुआ है। इस हादसे में कोई भी जीवित हानि नहीं हुई है। पाचपावली निवासी लक्ष्मी शिरशीकर के घर सोमवार की दोपहर को सिलेंडर का ब्लास्ट हुआ। इस ब्लास्ट से परिसर के तीन से चार घरों का नुकसान हुआ है। प्राप्त जानकारी के अनुसार शिरशीकर परिवार किसी कार्यक्रम के लिए बाहर गए थे। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि घर से धुआं निकलते दिखा। धुएं को देख उन्होंने खिड़की से देखा तो उन्हें घर में आग दिखाई दी। आग बुझाने की कोशिश चल ही रही थी। घर में सिलेंडर का ब्लास्ट हुआ। ब्लास्ट इतना जबरदस्त था कि आसपास के तीन से चार घरों को नुकसान हुआ।
ही घटना एक ते दीड वाजताच्या दरम्यान झालेली आहे. घरातले लोक लॉक लावून कुठे बाहेर तरी गेलेले होते. अचानक घराच्या बाहेर खिडकीतून धूळ बाहेर निघत होता. ते चेक करण्यासाठी आम्ही घराच्या समोरून ताला उघडून घरात बघण्याचा प्रयत्न केला तर पूर्ण काळा काळा धूळ येत होता. त्यानंतर लॉक खोलून आम्ही अंदर पाणी टाकायला गेलो. पाणी टाकलं पाणी टाकायला गेलो तसंच सिलेंडर एकदमनी ब्लास्ट झाला आणि ब्लास्ट झाल्यानंतर एकूण चार ते पाच घराला चार ते पाच घराला नुकसान झाला. फायर ब्रिगेडवाल्याला बोलवलेलं आहे पण बोलवलेलं होतं पण ते इकडे फायर ब्रिगेडची गाडी आतमध्ये येऊ शकलेली नाही. त्यामुळे फायर ब्रिगेडवाले आतमध्ये आले नाही. मी घ आपल्या घराची जी पाण्याची मोटार राहतात ती पाण्यातली टाके टाक्यात टाकून जो लहान मोटार राहते ते पाण्याची पाईप घेऊन मी त्यांच्या घरी आत घुसलेलो होतो.
लक्ष्मी शिरशीकर से हमारे टीम ने बात की तो उन्होंने बताया कि वे लोग किसी कार्यक्रम के लिए बाहर गए थे। घर का सिलेंडर का नॉक भी बंद। इस घर में एक साल के छोटे बच्चे के साथ तीन से चार लोग रहते हैं। वे लोग बाहर गए थे, इसी कारण आज कोई भी जीवित हानि नहीं हुई है।
काहीच नाही, बस आम्ही गॅस वगैरे सगळं बंद करून आम्ही समजा तिथे जायला निघालो कार्यक्रमामध्ये आईला सोडायला, तेवढ्या वेळात ही घटना झाली. आम्ही इथे सातव्या महिन्याचा प्रोग्राम आहे आमच्या वहिनीकडे, आम्ही तिथे आईला सोडायला गेलेली होती आणि बाबा आराम करायला गेले घरी. एवढंच घटना झाली आमच्याकडून की आम्ही दार लावून पंधरा वीस मिनिटाचाच फरक पडला, नाही तर अन्यथा आम्ही राहिलो असतो तर सगळे पाचही जण चारही जण पेटून गेलो. माझा छोटासा मुलगा पण आहे एक वर्षाचा.
ब्लास्ट होते ही परिसर के लोगों ने अग्निशमन विभाग को जानकारी दी। अग्निशमन विभाग की गाड़ी लेकर पहुंची भी, लेकिन तंग रास्तों के कारण घटनास्थल तक गाड़ी पहुंच ही नहीं पाई। परिसर के लोगों का आरोप है कि यहाँ के लोगों को अतिक्रमण कर घर बनाया है, जिस कारण रास्ते छोटे हो गए और यहाँ के नगर सेवक भी इस ओर ध्यान नहीं देते।
मैं यहीं पे बाजू में रहता हूँ। ये जो हादसा हुआ है यहाँ पर सिलेंडर फूटने का हादसा हुआ है और उसके बाद में यहाँ पर अभी तक के मतलब फायर ब्रिगेड को फ़ोन किए बट उनकी गाड़ी नहीं आ सक रही थी यहाँ तक। और यहाँ पर इतने से अच्छा हुआ कि किसी को मतलब जीवित हानि नहीं हुई है, बट अगर कभी हानि अगर होती थी तो कोई भी यहाँ पे एम्बुलेंस भी यहाँ तक के नहीं आ सकती है। और इसका कारण है कि यहाँ पे सब लोगों ने अपना घर अपना सब आगे हुए बढ़ा चुके हैं, अतिक्रमण हो चुका है, उसके वजह से कोई गाड़ी वगैरह आ नहीं पा रही है। तो और वार्ड मेंबर इसमें पूरे तरीके से जिम्मेदार है, क्योंकि यहाँ तक कि यहाँ पे इतना सब होने के बाद भी अभी तक के कोई भी यहाँ पे नहीं आया, कोई भी नगर सेवक नहीं पहुँच पाया यहाँ तक।
नगर सेवक का दीपक का पार्टीकर है, रमेश पुणेकर है, चा, चार वार्ड मेंबर मिलके है, तो भी एक भी अभी तक के नहीं आया है। नहीं, हमने तो नहीं दिए, बट इतने बड़े, इतना जब हादसा हुआ, कहाँ कहाँ के लोग आ रहे हैं, उनको जब मालूम पड़ सकता है तो नगर सेवक को नहीं मालूम पड़ सकता, ऐसी कोई बात नहीं है मेरे ख्याल से।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.